जन्मों के साथी हम साथ साथ हैं।
ओके दोस्तों तो अगर आप अपनी फैमिली की फ़ोटो डालकर इस तरह की फैमिली status editing करना चाहते हैं तो आज मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा कि इस तरह की फैमिली status कैसी बनाई जाती है। तो गाइस, इस तरह की फैमिली status बनाने के लिए आपको अपनी फैमिली की कुछ फ़ोटोज़ कलेक्ट करना है, उसके बाद kinemaster पे इसे एडिट करना है। तो किस तरह से एडिट की जाती है तो मैं kinemaster पे आपको फुल प्रोसेस बताऊंगा। तो चलिए यहाँ पे मैं kinemaster एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ और editing करना सीख लेते हैं। तो गाइस, इस तरह से आपको kinemaster एप्लीकेशन ओपन कर लेना है और यहाँ पे ये प्लस वाला ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको सबसे पहले इस पर क्लिक करना है। वीडियो के साइज अपनी आपको चूज़ कर लेना है, तो यहाँ से सोलह बाई नौ वाला रेशियो को आपको सेलेक्ट कर लेना है। रेशियो सेलेक्ट करने के बाद आपको सबसे पहले एक ब्लैक कलर की बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लेना है कुछ इस तरह से। उसके बाद आपको स्टार्टिंग पॉइंट पे चले आना है और लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है। यहाँ से आपको एक इमेज ले लेना है, उसकी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। तो मैं इस इमेज को यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। सो गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने इमेज यहाँ पे ऐड कर लिया है, तो इसे इस तरह से स्क्रीन पे सेट कर देना है। और आपको अब क्या करना है, यहाँ पे आपको ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको थ्री फ्रेम दिख रहा है, यहाँ पे आपको इमेज ऐड करना है। तो उसके लिए आपको लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है और अपनी फैमिली की जो फ़ोटो आपने कलेक्ट किया है उसे यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। तो मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे कुछ फ़ोटोज़ ऐड करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे ये वाला फ़ोटो यहाँ पे ऐड करना है फ्रेम पे, तो इसे इस तरह से यहाँ पे लाकर सेट करना है। और ये फ़ोटो अगर बड़ा हो रहा है आपको तो इसे क्रॉप कर लेना है, तो क्रॉपिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस तरह से क्रॉप कर लेना है, then okay कर देना है। तो मैं फ़ोटो को यहाँ पे इस तरह से सेट कर लेता हूँ। तो गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने यहाँ पे फ़ोटोज़ को ऐड कर लिया है। उसके बाद ओके करना है और यहाँ पे अब नेक्स्ट फ़ोटो ऐड करना है, तो उसके लिए लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है और नेक्स्ट फ़ोटोज़ आपका जो भी है उसे आपको ऐड कर लेना है इस तरह से और स्मॉल कर लेना है और यहाँ पे ला के सेट करना है इस फ्रेम पे। तो फ़ोटो अगर आपका सेम फ्रेम के साइज़ पे रहेगा तो कोई बात नहीं है, अगर उससे बड़ा रहे तो उसे आपको क्रॉप कर लेना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे इमेज ऐड करना है, यहाँ पे भी एक इमेज ऐड करना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे भी एक इमेज ऐड करना है, तो वो भी मैं करके दिखा देता हूँ। लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है और एक इमेज ले लेना है आपको। सो गाइस, जैसे मैंने ये वाला इमेज यहाँ पे ले लिया है, तो इसे इस तरह से बड़ा कर लेना है, फ्रेम के हिसाब से आपको बड़ा करना है और यहाँ पे थोड़ा सा और स्मॉल कर लेना है, बेहतर लगेगा। उसके बाद यहाँ पे ला के सेट करना है, तो ये फ्रेम के हिसाब से बड़ा हो रहा है तो इसे क्रॉप कर लेना है, क्रॉपिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस तरह से क्रॉप कर लेना है।
और आपको यहाँ पे लाके इस तरह से सेट कर देना है, then okay कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद यहाँ पे आपको ये पीएनजी इमेज दिख रहा है, ये ब्लैक वाली इमेज, इसे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ये थ्री डॉट वाले ऑप्शन दिखेगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ से और यहाँ क्लिक करने के बाद और यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ब्रिंग टू फ्रंट पे क्लिक कर देना है इस तरह से। और यहाँ पे ये ब्लेंड नहीं हुआ है तो इसे आपको ब्लेंड कर देना है, स्लाइड करके नीचे की ओर आना है, यहाँ पे ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से ब्लेंड कर लेना है स्क्रीन पे क्लिक करके इस तरह से, then okay कर देना है। उसके बाद आपको इस इमेज को कैप्चर कर लेना है। तो कैप्चर करने के लिए आपको ये वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ पे ऊपर साइड पे कैप्चर एंड सेव दिख रहा है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करके इस तरह से इसे आपको कैप्चर कर लेना है। उसके बाद आपको इसे डिलीट कर देना है। तो इमेज जो भी यहाँ पे ऐड किया है मैंने इस तरह से सबको डिलीट कर देता हूँ, आपको भी सेम प्रोसेस पे इमेज को डिलीट कर लेना है। उसके बाद बाकी और तीन इमेज आपको ऐड करना है, फिर से आपको इस फ्रेम पे उस तरह से ऐड करना है जैसे मैंने आपको बताया। तो मैं यहाँ पे वीडियो स्किप कर देता हूँ, आपको ये कर लेना है। उसके बाद गाइज आपको क्या करना है, मीडिया पे क्लिक करना है। करने के बाद आपको यहाँ पे और एक इमेज ले लेना है, बैकग्राउंड इमेज है, इसकी भी लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आपको उसे डाउनलोड कर लेना है। तो मैं इमेज को यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ इस तरह से। तो जितनी लंबी आपको स्टेटस बनाना है उतनी लंबी इसकी लेंथ आपको कर लेना है। मैं यहाँ पे इसे 10 पॉइंट पे ही रहने देता हूँ। उसके बाद स्टार्टिंग पॉइंट पे चले आना है और ओके कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जो इमेज को आपने कैप्चर किया था अभी उस इमेज को यहाँ पे आपको ऐड करना है। तो लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है और वही कैप्चरिंग इमेज को यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। सो गाइस जैसे मैंने यहाँ पे इमेज ऐड कर लिया है तो इसे आपको उंगलियों से खींच के ऐसे स्क्रीन पे सेट करना है लाकर, और इसकी लेंथ आपको वीडियो की एंड तक कर देना है। स्टार्टिंग पॉइंट पे चले आना है और सबसे पहले इसे आपको ब्लेंड कर लेना है। तो स्लाइड करके नीचे की ओर आना है, यहाँ पे ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से स्क्रीन वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है इस तरह से। अब आपको क्या करना, ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक एनिमेशन देना है। तो आपको क्या करना है, इस लेयर पे क्लिक करना है इस तरह से और यहाँ पे एक की वाला ऑप्शन दिख रहा है, सो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है और स्लाइड करके एंड की तरफ आना है। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे इसे उंगलियों से खींच के ऐसे स्लाइड करके यहाँ पे ला के रख देना है, एकदम कॉर्नर पे यहाँ पे इस तरह से ला कर रख देना है, then okay कर देना है। अब आपको यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट पे चले आना है, फिर से आपको लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है और अगला जो इमेज आपका कैप्चर किया होगा उसे भी आपको यहाँ पे ऐड करना है। तो इस तरह से आपको ऐड करना है और खींच के ऐसे स्क्रीन पे सेट कर देना है। उसके बाद आपको स्लाइड करके नीचे की ओर आना है, यहाँ पे ब्लेंड कर लेना है। तो ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से स्क्रीन वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है इस तरह से, और इसकी लेंथ वीडियो की बराबर कर देना है। वापस से स्टार्टिंग पॉइंट पे चले आना है, then okay कर देना है। अब इसे भी आपको एनिमेशन देना है तो इसकी लेयर पे क्लिक करना है इस तरह से और यहाँ पे ये चाबी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको स्लाइड करके एंड की तरफ आना है। यहाँ पे आपको प्लस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट पे चले आना है और इसे खींच कर आपको यहाँ पे लाना है इस तरह से। यहाँ पे इस तरह से ला के सेट कर देना, then okay कर देना है। तो गाइस फाइनली यहाँ पे मेरी वीडियो क्रिएट हो चुकी है। तो मैं यहाँ पे वीडियो आपको प्ले करके दिखाता हूँ। सो गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हैं फैमिली स्टेटस देखने में काफ़ी मस्त लग रहा है। तो ऐसे ही kinemaster से इस तरह की फेम वाली एनिमेशन वाली फैमिली status editing आप कर सकते हो। और एक्सपोर्ट करना है गाइस, एक्सपोर्ट करना है सेम प्रोसेस है, आपको ये वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, नीचे एक्सपोर्ट बटन पे इस तरह से क्लिक करके एक्सपोर्ट कर लेना है। और अगर गाइस इसमें आपको कोई सॉन्ग अलग से ऐड करना है तो आपको ऑडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपकी ऑडियो लाइब्रेरी ओपन हो जाएगी, यहाँ से कोई भी ऑडियो आप ऐड कर सकते हो। So thank you guys for watching this video. और जाते जाते मेरी वीडियो को कर देना है एक लाइक, और अगर चैनल पे नए हो तो गाइस सब्सक्राइब करना तो बनता है। तो गाइस मिलते हैं किसी और मज़ेदार सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा।